एदरबाद के रचकोंडा पुलिस ने एक ऐसे चोर को पकड़ा है जो लोगों के घरों से गहने चुरा कर फरार हो जाता था बताते हैं कि पुलिस ने आरोपी के पास से धायलाग के गहने बरामत किये हैं वह ग्रफतार किये गए चोर की पहचान याद अवली रामकृष्ण के रूप में की गई है इस मामले में पुलिस का कहना है कि कुछ दिन पहले रामकृष्ण ने अपने भाई के विवा के लिए आमंतरित करने के बहाने अपने किसी परिचित के घर की रेकी की थी जहां बादचित के दौरान रामकृष्ण ने कहा कि वह उनके अभूषणों जैसे अभूषण बनाना चाहता है जिसके लिए वो गहनों की तस्वीरे लेने को कहा और तस्वीर लेकर वहां से चला गया कुछ दिन बाद परिवार वालों के पैरो तले जमीन तब खेसक गई जब उन्हें गहने की जरुवत पड़ी और जब उन्होंने बकसे को निकाला तो वह बकसा पूरा को पूरा खाली था गहने चोरी होने की शिकायद उन्होंने पुलिस को कर दी मामले की जान कर पुलिस ने गहने के साथ चोर को गरफतार कर लिया